तो आज से थोड़ी राहत मिलने जा रही है, वो भी शर्त के अनुसार। पीएम नरेंद्र मोदी ने जब 14 अप्रैल को संबोधन किया था तो उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि जो भी इलाका कोरोना मुक्त होगा वहां पर कुछ छूट दी जाएगी, साथ ही साथ आर्थिक गतिविधियों में भी छूट दी जाएगी। तो क्या-क्या छूट आज मिलने जा रही है, तमाम जानकारी लेंगे। हमारे संवाददाता अंजनी लाइव जुड़ चुके हैं। अंजनी, सबसे पहले जिस तरीके से पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा था कि 20 अप्रैल से कुछ इलाकों में छूट मिलेगी, वो भी जहां कोरोना नहीं है, जहां पर एक भी केस नहीं पाए गए हैं, तो सबसे पहले यही जानना चाहेंगे अंजनी, क्या-क्या राहत आज मिलने जा रही है, इसकी पूरी जानकारी दें।
देखिए पुनीता, आज का दिन इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि आज से राहत मिलने की बात थी।
हम्म।
तो राहत में यदि हम बात करेंगे तो सबसे पहली जो तमाम लोगों को जानना चाहिए कि हिंदपीढ़ी जो हॉट स्पॉट एरिया है वहाँ किसी भी तरह की कोई राहत नहीं मिलेगी, किसी को बाहर आने की इजाज़त नहीं होगी।
हम्म। जी।
तमाम चीज़ें लोगों के घरों तक पहुँच रही है, राशन हो, दूध हो या फिर अन्य मेडिकल की जो सुविधाएं हैं। तो ये हॉट स्पॉट एरिया जो है वो राहत से किसी भी तरह का कोई कनेक्शन नहीं है। दूसरी महत्वपूर्ण है कि जो कृषि से जुड़ा जो मामला है वो वो आज से जो है आ, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए वो चालू किया जा सकता है। और इसके साथ साथ हम जो चीज़ें हो रही हैं कि जो सरकारी दफ्तर है, सरकारी दफ्तर भी आज से खुलेंगे और तैंतीस प्रतिशत जो है मतलब उपस्थित मतलब जो काम जो कर्मचारी हैं वो ऑफिस में मौजूद रहेंगे।
हम्म। जी।
मतलब जो रोटेशन सिस्टम होगा और सामाजिक दूरी को मेंटेन करते हुए दफ्तर खोलना है। और ये भी दिशा निर्देश उसमें उसमें दिए गए हैं कि जो लिफ्ट का इस्तेमाल जो है बहुत लोगों को नहीं करना है, भीड़ नहीं लगानी है, सीढ़ियों का इस्तेमाल करना है।
हम्म।
तो ये जो तमाम जो चीज़ें हैं, आ, सरकारी दफ्तर आज खुलेंगे तो ये जो लंबित जो काम है, आ, फाइलों का निपटारा जो है वो ज़रूर होगा।
हम्म।
और शहर में जिस तरह से जो कृषि से जुड़ा जो मामला जो चीज़ें हैं उस पर मुख्य तौर पे फोकस किया गया है। और जो औद्योगिक जो क्षेत्रों की जो बात थी वो पूरी तरह से बात अभी नहीं बन पाई है। तीन या चार जिलों के जो डीसी हैं उन्होंने अनुमति दी है, लेकिन रांची और अन्य जगहों पे जो आ, कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद जो है आ, थोड़ा संदेह संदेह है, थोड़ा वक्त जरूर लगेगा। लेकिन इसमें यही बात है कि कुल मिलाकर ये जरूर कहा जाएगा कि जो शैक्षणिक संस्थान वो पूरी तरह से वो बंद रहेंगे।
जी।
और ऐसा नहीं है कि आ, सरकारी दफ्तर खुल रहे हैं तो आ, अब सड़कों पे मजमा लगने लगे।
हम्म।
तमाम चीज़ें जो पहले की तरह जो निर्धारित है वो पूर्व निर्धारित रहेंगी। सिर्फ कर्मचारियों जो सरकारी दफ्तरों में जो कर्मचारी काम कर रहे हैं वो आ जा सकते हैं।
हम्म।
तो ये एक थोड़ी राहत है। और ये भी एक ऑब्जर्वेशन में होगा कि किस तरह से लोग इसको फॉलो करते हैं और आगे कैसे कैसे चीज़ें बढ़ती हैं, कैसे सुधार होती हैं, तो सब चीज़ों के बाद जो है तीन मई के बाद जो है हो सकता है सरकार कोई बड़ा फैसला ले। लेकिन जो जिस तरह से जो रफ्तार बढ़ गया है पुनीता कोरोना पॉजिटिव का, उसको देखते हुए अभी ऐसा भी नहीं लगता है कि तुरंत जो है किसी तरह की कोई और कोई बड़ी राहत मिलने वाली है।
जी। हम्म। बिल्कुल अंजनी, जिस तरीके से आज से सरकारी दफ्तर खुलने वाले हैं तो जानना चाहेंगे कि क्या जो सरकारी दफ्तर में सभी कर्मचारी को बुलाया जाएगा या फिर कुछ ही कर्मचारी को बुलाया जाएगा? क्योंकि अगर सभी कर्मचारी आते हैं तो भीड़ इकट्ठा होती है, लोग एक दूसरे के कांटेक्ट में आएँगे तो वहाँ पर भी खतरा बनने की संभावना है। तो क्या सभी कर्मचारी को बुलाया जाएगा या फिर कुछ कर्मचारी आएँगे ऑफिस?
देखिए, उसमें जिस तरह से बताया गया है कि तैंतीस प्रतिशत कर्मचारी जो है होना चाहिए, मतलब तैंतीस प्रतिशत हो रहा है तो मतलब ऑल्टरनेट करके बुलाया जाएगा और भीड़ नहीं लगानी होगी ऑफिसों में, क्योंकि सरकारी ऑफिसों में आप जाएंगे पुनीता, नेपाल हाउस या प्रोजेक्ट तो काफ़ी भीड़ भाड़ रहती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
प्रोजेक्ट या सरकारी दफ्तरों के बाहर पान दुकानें खुली रहती हैं, चाय दुकानें, तो भीड़ भाड़ होती है। ऐसे तमाम चीज़ें तो बंद जरूर रहेंगी, लेकिन पान गुटखा खाने पे भी जो है, आ, सिगरेट पीने पे भी एक तरह से ज़रूर कहा जा सकता है प्रतिबंध है। तमाम दुकानें भी बंद हैं और ये जो उपस्थिति का जो मामला है, संभवतः जो है उस रोटेशन के तहत कर्मचारियों को ऑफिस में बुलाना चाहिए, तभी जो सामाजिक दूरी की बात है वो मेंटेन हो पाएगी।
हम्म।
नहीं तो मान लीजिए एक कार्यालय में यदि बहुत ज़्यादा लगभग पचास साठ कर्मचारी होते हैं तो वैसे में हौच-पौच की स्थिति भी हो जाती है और सामाजिक दूरी आप मेंटेन नहीं कर पाएंगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो ऑफिसों की स्थिति को देखते हुए जो वहाँ के बड़े अधिकारी होंगे वो स्वतः भी निर्णय ले सकते हैं कि कैसे रोटेट करना।
हम्म। बिल्कुल अंजनी, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ही अब छूट दी गई है। चलिए अंजनी, तमाम जानकारी के लिए बेहद शुक्रिया। तो राहत की राह आज से कुछ चीजों पर जो है छूट मिलने जा रही है। तमाम चीजों को देखने के बाद रांची के रिम्स में भी आज से आपको बता दें कि ईओपीडी की सेवा शुरू होने जा रही है। तो LOCKDOWN में आज से राहत, सत्ताईस दिनों की सख्ती के बाद आज से LOCKDOWN में थोड़ी छूट मिलेगी और सरकारी दफ्तर खोलेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक गतिविधियां भी आज से शुरू होने जा रही है और इसके साथ ही जो लोग प्रवासी मजदूर जो हैं दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं उनको वहीं पर काम दिया जाएगा। साथ ही साथ ई कॉमर्स कंपनियां भी जो है आज से उनकी सेवा शुरू होने वाली है, लेकिन कुछ जरूरी सामान ही वो डिलीवर कर पाएंगे। तो लगातार जिस तरीके से आ, कहा गया था कि 20 अप्रैल से आ, कुछ चीज़ों पर छूट मिलेगी, तो आज छूट मिलने जा रही है, लेकिन सशर्त के अनुसार जहां पर कोई भी केस नहीं आया है उन इलाकों में छूट मिल, आ, मिलेगी आज से। और इसके अलावा आपको बता दें कि जो भी ट्रांसपोर्टेशन है वो बंद रहेगा, इसमें रेलवे है, आ, रेलवे हो गया या बस सेवा हो गई या फिर ट्रेन की हम बात करें तो ये सारी चीजें हैं जो हैं वो बंद रहेगी, लेकिन कुछ शर्त के अनुसार जो है आज से छूट मिलने जा रही है। लगातार खबरें News11 Bharat पर जारी रहेगी।